अत्यन्द पवित्र, त्रिवेणी संगम, प्रयाग राज, तीर्थ राज के इस पावन तट पर कुम्भ की इस अमृत में वेला में आज वास्तों में अमृत की बुंदे टपकने वाली है हमारे पूजस्वामी जी के मार्ग दर्शन में वास्तविकता यह है योग ही जीवन का अमृत है कुम्भ में विविन अस्थानों पर अमृत की बुंदे टपकी यह तो बात सत्ती ही है लेकिन जीवन को अमृत में बनाने के लिए जिस विधी की आवश्चकता है जिस विधान की आवश्चकता है उसका नाम योग है यह योग हमारे समस्त साधना मारगों का मूला धार रहा है भगवद गीता योग शास्तर कहलाती है और गीताकार स्वयम योग इश्वर कृष्ट न कहलाते है इस योग को पुझय योगरुशी स्वामी जी महराज ने जन जन तक पहुंचाया और संपुर्ण भारत की और देखने का लोगों का दृष्टिकों बदल दिया आज प्रयाक की धरती पर जिस महत्मा के निर्देशन में हम लोग योगा अभ्यास करने वाले हैं वह महत्मा इस कोटी का महत्मा है जैसे विभूति महिवक्तित्व सदियों में सहसराब्दियों में बूतल पर आते हैं इसका विश्वास रखिएगा